हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। I hope सब अच्छे होंगे। इसी के साथ मैं स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल navish kitchen hindi में। आओ बनाएं, सबको खिलाएं, खाने की यादों का कारवां बनाएं। दोस्तों, गर्मियों के सीज़न में लस्सी सभी की फेवरेट होती है, तो आज navish kitchen hindi में बनने जा रही है mango lassi. इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए mango lassi बनाना शुरू करते हैं। Mango lassi बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सर जार में दस से बारह आइस क्यूब्स लेंगे। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ आमों का पल्प निकाल कर रखा हुआ है, तो अब इसे भी डाल देंगे। दोस्तों, यहाँ मैं सारी चीज़ें सबसे पहले मिक्सर जार में ऐड कर रहा हूँ और फाइनली इसको मिक्स कर देंगे एक बार में। पहले बस इसमें सारी चीज़ें एक साथ ऐड कर लें। अब बारी है लस्सी के मेन इंग्रेडिएंट दही की। तो यहाँ मैं ले रहा हूँ पाँच सौ ग्राम फुल फैट दही। ये दही घर पर ही जमाई है फुल फैट मिल्क से। दही को भी मिक्सर जार में डाल देंगे। तो अब बारी है चीनी डालने की। तो यहाँ मैं ले रहा हूँ चीनी आधा कप। चीनी ज़्यादा नहीं ली है मैंने यहाँ, क्योंकि आम भी मीठे होते हैं, तो चीनी को भी मिक्सर जार में डाल देंगे। तो अब हमारी mango lassi का फ्लेवर और एनहेंस हो, इसके लिए मैं यहाँ पे ले रहा हूँ आधा टेबलस्पून इलायची पाउडर। अब जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे। बस दो से चार मिनट के लिए ही इसे ब्लेंड करेंगे और ये अच्छे से बनकर एकदम तैयार हो जाएगी हमारी mango lassi. यहाँ आप देख सकते हैं mango lassi एकदम बनके हमारी तैयार है। तो अब बारी है इसे ठंडा ठंडा सर्व करने की। यहाँ आप mango lassi को आम के पल्प के पीसेस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। यहाँ मैं दही की मलाई के साथ सर्व कर रहा हूँ। जो मैंने दही यूज़ करी है वो मैंने घर की ही दही यूज़ करी है, तो उसके ऊपर एक मलाई आ गई थी, तो वो मलाई मैंने पहले निकाल ली थी। तो बस वही मलाई मैं इस लस्सी के ऊपर सर्व कर रहा हूँ। गार्निश करने के लिए यहाँ मैं काजू ले रहा हूँ। तो बस अब हमारी mango lassi एकदम तैयार है सर्व करने के लिए। इसे ठंडा ठंडा सर्व करें और गर्मियों में ज़रूर पिएं, हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगी और आपको बहुत ही पसंद आएगी।